साथियों, हम सब जानते हैं कि नॉलेज के लिए कोई बाउंड्रीज नहीं होती। national education policy देश के एजुकेशन सेक्टर को ओपन अप करने की बात करती है। मकसद ये है कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज के कैंपस भी देश में खुलें और दुनिया भर का ग्लोबल एक्सपोजर हमारे स्टूडेंट्स को यहीं पर मिले। इसी तरह इंडियन और ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस के बीच रिसर्च कोलैबोरेशन और स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम को भी प्रमोट किया जाएगा। फॉरेन यूनिवर्सिटीज में हमारे स्टूडेंट्स जो क्रेडिट एक्वायर करेंगे वो भी अब देश के इंस्टीट्यूशंस में काउंट हो सकेंगे। इतना ही नहीं, national education policy भारत को global education destination के तौर पर भी establish करेगी। हमारे हाई परफॉर्मिंग इंस्टीट्यूशंस को विदेशों में भी कैंपस सेट करने के लिए एनकरेज किया जाएगा। IIT Guwahati को बियॉन्ड बाउंड्रीज एक्सपांशन के इस विजन में की रोल प्ले करना है। पूर्वोत्तर का ये क्षेत्र भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी का केंद्र भी है। यही क्षेत्र साउथ ईस्ट एशिया से भारत के संपर्क और संबंधों का गेटवे भी है। इन देशों से भारत के संबंधों का मुख्य आधार कल्चर, कॉमर्स, कनेक्टिविटी और कैपेसिटी रहा है। अब एजुकेशन हमारे एंगेजमेंट का एक और नया माध्यम बनने जा रही है। IIT Guwahati इसका बहुत बड़ा केंद्र बन सकती है। इससे नॉर्थ ईस्ट को एक नई पहचान भी मिलेगी और यहां नए अवसर भी पैदा होंगे। आज पूर्वोत्तर के विकास को गति देने के लिए यहां रेलवेज, हाईवेज, एयरवेज और वाटरवेज का इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया जा रहा है। इससे समूचे पूर्वोत्तर के लिए नए-नए अवसर पैदा हो रहे हैं। IIT Guwahati के विकास के इन कामों में भी बहुत बड़ी भूमिका है।